जै मातादी आज मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ दुर्गाश शप्तशति पार्ट से कीलक पार्ट ओम चंडिका देवी को नमस्कार है मारकंडे जी कहते हैं विशुद ज्यान ही जिनका शरीर है तीनों वेध ही जिनके तीन देवी नेत्र हैं जो कल्यान प्राप्ति के ह अपने मस्तक पर अर्दचंद का मुझा धारन करते हैं उन भखवान शिप को नमस्कार है मंतरों का जो भी अभी कीलक है अर्थात मंतरों की सिध्धी में बिखन पस्तित करने वाले शाप्रूपी कीलक का जो निवारन करने वाला है उस सबस्तिती सोत्र को समपूर्ण हो जाती है तता पी जो अन्य मंत्रों का जब ना करके केबल शप्तशती नाम के सोत्र से ही देवी की सुती करते हैं उन्हें सुती मात्र से ही सचिदा नंसुरुपनी देवी सिद्ध हो जाती है उन्हें अपने कारे की सिद्धी के लिए मंत्र और सिद्ध अन्य किसी साधन के कि उपियों की अवशक्ता नहीं रहती बिना जब के ही उनके उचाटन आदी समस्त अविचार कर्म सिद्ध हो जाते हैं इतना ही नहीं उनकी संपूर्ण अविष्ट बस्त में भी सिद्ध होती हैं लोगों के मन में ये शंका थी कि जब केवल शप्तशती की उपासना से वेजग्यास्तों को समझाया कि ये शप्तशती नाम संपूर्ण सोत्री स्रेष्ट एवं कल्यानमय है ततंतर भगवती चंडिका के शप्तशती नामक सोत्र को महादेव जी ने गुप्त कर दिया था शप्तशती के पार्ट से जो पुन्ने फलप्राप्त होता है उसकी कभी कि समाप्ती नहीं होती किन्तु अन्य मंत्रों के जब जने से पुन्ने की शमाप्ती हो जाती है अतया भगवान शिव ने अन्य मंत्रों की अपेक्षा जो शप्तशती की ये श्रेष्टा का निड़ने लिया उसे ही यथार्थ ही जानना चाहिए अन्य मंत्रों का जब करने वाला पूरश्यदी सव्जती के सोत्र और जब का अनुष्ठान कर ले तो वह भी पूंड रूप से ही कल्यान का भागी हो जाता है इनमें तनिक भी संधिय नहीं है जो सादक क्रिश्ण पक्ष की चतुदर्शी एवं अस्टमी को एक काग्रजिश्ट होकर भगवती की सेवा म अपना सरवस्त समर्पित कर देता है और फिर उससे प्रसाद रूप से घ्रहन करता है उसी परभवती प्रसन होती है अन्यदा उसकी प्रसन्ता नहीं होती है इस प्रकार सिद्धी से परती बंधग क्ले लग के द्वारा महा देब जीव ने इस तोत्र को के लिक कर रखा है जो पुरोग तरीती से निश्कीलन करके इस सब्तशती का प्रती दिन स्पष्ट उच्चारन पूर्बक पाठ करता है, वे मनसे सिद्ध हो जाता है, वे देवी का पार्षद होता है और वही गंधर भी होता है, सर्वत विच्रन करते रहने पर भी इस संसार में उसे कहीं भी भै नहीं रहता, वे अप मित्यू के वश में नहीं पढ़ता, तथा देत यागने के बाद भी वे मोख्ष को प्राप्ट कर लेता है, और विदमानपुरी निदोर्शोत का ही पाठ आरम करते हैं, इस्त्रियों में जो कुछ भी स्वभाग यादि दिस्टिकोचर होता है, वे सब देवी के परसाथ का ही फल है, अता इस कल्यान में सोतर का सदा जब करते रहना चाहिए, इस सोतर का मन्द स्वर में पाठ करने प पर स्वलब फल की प्राप्ति होती है, और उचिस्तर में पाठ करने पर पूर्ण फल की सिद्धी होती है, अते उचिस्वर से ही इसका पाठ आरम करना चाहिए, जिनके परसाथ से एश्वरे सवभागे आरोग संबत्ति, शत्रु नास्त परमुक्ष की सिद्धी होती है, उ उन कर्णियान में जब दंबा किस्तोती मर्श क्यों नहीं करता और इस प्रगार की लगपाट समात हुआ